Hey guys, welcome to my channel Make Concept. आज हम डिस्कस करने वाले हैं production engineering के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन। आपको बता दें दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे वीडियो की अपडेट मिलती रहे। Let's discuss question number one. The metal can be beaten into thin sheets, the property is called. जब भी आपकी थिन शीट्स की बात होगी दोस्तों तो प्रॉपर्टी यूज होती है आपकी मेलेबिलिटी। वहीं बात कर लें मैक्सिमम मेलेबल मटेरियल की तो वो आपका होता है लेड, आपको ध्यान रखना है। अगर जब भी प्रॉपर्टी की बात करेगी ड्रान इनटू वायर तो वहाँ पे यूज होगी आपकी डक्टिलिटी, आपको ध्यान रखना है। Question number two, the light impurities in the molten metal are prevented from reaching the mould cavity is providing है। तो जो लाइट इम्प्योरिटी इंट्रैप्ट होती है दोस्तों बाई स्किम बॉब, तो आपका आंसर हो जाएगा सी। वहीं बात करें हैवी इम्प्योरिटी की तो आपका यूज होता है strainer. Question number third, scab is, तो आपको बता दें दोस्तों स्कैब एक आपका कास्टिंग डिफेक्ट है, तो आपका आंसर हो जाएगा sand casting defect. Question number four, two stream of liquid metal which are not enough to fuse properly result into casting defect. जब भी आपका दो molting layer of metal not diffuse properly then the defect is called cold shut, तो आपका आंसर हो जाएगा A. Question number five, the most preferred process for casting of gas turbine. चूँकि जो कास्टिंग ऑफ गैस टरबाइन होता है दोस्तों उसका ब्लेड वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है, बहुत इंट्रिकेट शेप होता है, तो हम उसको बनाते हैं आपका इन्वेस्टमेंट मोल्डिंग कास्टिंग से, तो आपका आंसर हो जाएगा सी। Question number six, in का सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग the impurities are. आपको बता देना चाहूँगा जो सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग होती है दोस्तों, मोल्टेन मेटल को हम हॉरिजॉन्टल एक्सिस के बाद रोटेट कराते हैं तो जो इम्प्योरिटीज होती हैं वो सेंटर में इंट्रैप्ट हो जाती हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा collected at the centre of casting. Centrifugal casting use होती है आपका हालो प्रोडक्ट बनाने के लिए, जैसे cast iron pipe. Question number seven, which of following casting process is the best suited for make bigger size and hollow symmetrical pipe. जैसा कि अभी हम लोगों ने डिस्कस किया दोस्तों, जो सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग होती है वो आपका हालो पाइप के लिए यूज होता है। इसमें हम मोल्टेन मेटल को हॉरिजॉन्टल एक्सिस के बाद रोटेट कराते हैं, जो इम्प्योरिटीज होती हैं वो सेंटर में ट्रैप्ड हो जाती हैं। जब भी हमें हालो प्रोडक्ट की बात होगी, कास्ट आयरन पाइप की बात होगी दोस्तों, तो आपका आएगा centrifugal casting. Option D is correct. Question number eight, the ratio of oxy between oxygen and acetylene gases for neutral flame in gas welding. जब भी आपका न्यूट्रल फ्लेम होगा दोस्तों तो जो रेशियो ऑफ एसिटिलीन या रेशियो ऑफ ऑक्सीजन होगा वो इक्वल होगा, वन रेशियो वन हो जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा सी।
Question number nine, in oxyacetylene gas welding the complete combustion of volume of oxygen required per unit of acetylene. अगर हम देखें दोस्तों reaction of gas welding C two H two plus O two reaction होगा तो बनेगा C O two plus H two O. अगर हम इक्वेशन को बैलेंस करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे हमें 2.5 यूनिट ऐड करना, मतलब आपका प्रोडक्ट में आएगा ओ टू के। तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं हमें एक यूनिट के कंबशन के लिए ऑफ सी एसिटिलीन के लिए हमें 2.5 लीटर ऑफ ऑक्सीजन चाहिए। तो यहाँ से आपका बैलेंस है दोस्तों इक्वेशन, तो हो जाएगा 2.5 unit. Question number 10, assuming straight line VI characteristic DC welding generator short circuit current as 400 ampere and open circuit voltage is 400 volt, which of following is correct voltage and current setting for maximum power. आपको बता दें दोस्तों जो रिलेशनशिप होता है वोल्टेज और ओपन सर्किट वोल्टेज में वो होता है 1 minus I upon I circuit, I short circuit current. तो यहाँ से जो पावर होता है दोस्तों वी इंटू आई होता है। हम यहाँ से रिलेशन से आई को चेंज करके यहाँ रखेंगे, पुट करेंगे तो फॉर मैक्सिमम पावर के लिए D P by D I करेंगे दोस्तों। तो जो कंडीशन आएगी वो आएगी मैक्सिमम के लिए जो करंट हमें मिलनी चाहिए वो आती है शॉर्ट सर्किट बाई 2, वहीं वोल्टेज जो आता है वो आता है open circuit by divided by 2। तो यहाँ से आंसर हो जाएगा 400 बाई 2 यानी 200 ampere and 200 volt. Option B is correct. Question number 11, the pinch effect in welding. तो आपको बता दें दोस्तों रिजल्ट पिंच इफेक्ट आपका प्रोड्यूस करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, तो आपका आंसर हो जाएगा B. Question number 12, in inert gas welding process the commonly used gas. आपको बता दें दोस्तों जो इनर्ट गैस यूज होती हैं आपका सील्डिंग के लिए यूज होती हैं, ये प्रोटेक्ट करती हैं ऑक्सीडेशन से। तो यहाँ पे यूज होती हैं आपका helium and argon. Option C is correct. Question number 13, which of following welding process flux use in form of granular. तो आपको बता दें जो सबमर्ज आर्क वेल्डिंग होती है दोस्तों इसमें आपका जो फ्लक्स यूज होता है वो ग्रैनुलर के फॉर्म में यूज होता है। ऑप्शन बी इज करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है जो सबमर्ज आर्क वेल्डिंग होती है ओनली हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वर्क करती है। Question number 14, the electron beam welding can be carried out in. आपको बता दें जो इलेक्ट्रॉन वेल्डिंग होती है दोस्तों वो कैरिड होती है वैक्यूम में due to prevention of oxidation. तो आपका आंसर हो जाएगा डी।
Question number 15, the primary purpose of sprue in casting mould. तो आपको बता दें दोस्तों, अगर हम कास्टिंग की बात करें, सबसे पहले आपका था पोरिंग बेसिन, फिर वर्टिकल चैनल होता है, इसी को कहा जाता है स्प्रू। स्प्रू आपका सप्लाई करता है molten metal to runner, runner to gate. तो आपका हो जाएगा feed the casting constant rate with the solidification, ये आपका आंसर होगा दोस्तों। Feed the molten metal from the pouring basin to the gate, option C is correct. Question number 16, in the gating system the ratio of 1 to 4 is represent. तो आपको बता दें जो अगर सबसे पहले आपका दोस्त आता है पोरिंग बेसिन, फिर रिप्रेजेंट होता है स्प्रू, फिर रनर से होते हुए मोल्डिंग मेटल पहुंचता है आपका गेट में। तो जो रेशियो होता है sprue area to runner area to gate area, यही आपका कहलाता है गेटिंग सिस्टम, गेटिंग रेशियो। तो अब यहाँ से हो जाएगा sprue base area, runner area in gate area, option A is correct. Question number 17, which of following welding result process, process result in the smallest heat affected zone. दोस्तों आपको याद रखना है जो लेजर बीम वेल्डिंग होती है इसमें सबसे smallest heat affected zone produce होता है, तो option C is correct. Question number 18, pre heating before the welding is done. Pre heating किया जाता है दो-, दोस्तों to cold cracks, prevent cold cracks, तो आपका आंसर हो जाएगा सी। ये आपका यूज होता है फॉर विट्रियल मटेरियल के लिए हम प्री हीटिंग करते हैं। Question number 19, which of following welding process used for use non consumable electrode. तो आपको बता देना चाहूँगा दोस्तों, गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग जो होती है इसमें यूज होता है आपका नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड जो बना होता है आपका टंगस्टन या आपका ग्रेफाइट का, तो आपका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 20, the main purpose of chaplet. तो आपको बता दूं दोस्तों, जब भी हमें हॉलो प्रोडक्ट बनाना होता है तो हम यूज करते हैं कोर, उसी कोर को सपोर्ट देने के लिए यूज होता है आपका चैपलेट, तो आपका आंसर हो जाएगा to support the core. Question number 21, the green sand mould indicate that. Green sand कहलाती है दोस्तों जिसमें आपका मॉइस्चर कंटेंट हो, तो यहाँ हो जाएगा mould the content moisture, option D. Question number 22, solidification time of mould metallic alloy casting. तो आपको बता दें जो सॉलिडिफिकेशन टाइम होता है दोस्तों वो वॉल्यूम बाई सरफेस एरिया का होल स्क्वायर होता है। बट यहाँ अगर देखें हम स्पेसिफिक हीट के तो होता है यहाँ पे अगर स्पेसिफिक हीट दोस्तों अगर मेटल का ज़्यादा होगा तो ज़्यादा हमें हीट सप्लाई करनी होगी, यानी पोरिंग टेम्परेचर ज़्यादा होगा। अगर पोरिंग टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो हमका हमारा सॉलिडिफिकेशन टाइम भी ज़्यादा होगा, तो ये हो जाएगा inversely proportional to specific heat of casting material. Option B is correct. Question number twenty third, the most preferred process for casting of gas turbine. जैसा कि आपको बताया जो गैस टर्बाइन ब्लेड होते हैं दोस्तों वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स शेप के होते हैं, तो हम यूज़ करते हैं आपका वैक्स कास्टिंग और इन्वेस्टमेंट कास्टिंग, तो option C is correct. Question number twenty four, in arc welding the arc length should be. आपको बता दें जो आर्क लेंथ होती है दोस्तों वो इक्वल होती है राड डायमीटर के, राड डायमीटर, तो आपका आंसर हो जाएगा D. Question number twenty five, the voltage current characteristic of DC generator of arc welding is straight line between open circuit of LT volt and short circuit of 300 volt. The generator setting for maximum arc power. जैसा कंडीशन हमने देखना दोस्तों, जो मैक्सिमम आर्क पावर के लिए हमें करंट की वैल्यू मिलती है वो होती है short circuit divided by two, वहीं वोल्टेज की वैल्यू आती है open circuit divided by two, तो यहाँ से हो जाएगा three hundred divided by two यानी one fifty ampere and eighty divided by two यानी फोर्टी वोल्ट, तो आपका आंसर हो जाएगा forty volt and one fifty ampere. Option C is correct. Question number twenty six, in M I G welding the molten transferred into the which of following. तो आपको बता दें मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग में जो मोल्टन मेटल होता है दोस्तों इन फॉर्म ऑफ पूल होता है, तो ये हो जाएगा weld pool. Option C is correct. Question number twenty seven, T I G is best for tungsten inert gas welding is use for. आपको बता दें ये एल्युमिनियम और मैग्नीशियम के लिए यूज होता है दोस्तों, तो आपका आंसर हो जाएगा D. Question number twenty eight, the atomic hydrogen welding hydrogen extract. तो एटॉमिक हाइड्रोजन वेल्डिंग में जो हाइड्रोजन होता है दोस्तों वो यूज होता है आपका शील्डिंग गैस की तरह, ये प्रोटेक्ट करता है वर्क पीस को फॉर ऑक्सीडेशन, तो हो जाएगा an effective shielding gas protecting the weld. Option C is correct. Question number twenty nine, match list one with list two. तो आपको बता दें दोस्तों जो केमिकल मशीनिंग होती है जो उसमें मैकेनिज्म होती है वो होती है आपकी क्रोसी रिएक्शन, तो एक हो जाएगा टू।
बात करें बी की इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग, तो इसमें आपका जो मैकेनिज्म होता है वो होता है आपका आयन डिस्प्लेसमेंट, बी का टू। वहीं बात करें इलेक्ट्रो डिस्चार्ज मशीनिंग की, तो इसमें जो जनरेट होता है आपका मैकेनिज्म वो है आपका fusion and vaporisation, option C का मैच करेगा फोर से। वहीं डी का इरोजन प्रोसेस, तो हो जाएगा यहाँ से ए का टू, सी बी का थ्री, ए का टू, बी का थ्री, सी का फोर, डी का one. Option A is correct. Question number thirty, in rolling operation the maximum draft is given by where R is the radius of roll and mu is the friction of roll between and workpiece. तो जो चेंज इन हाइट होती है दोस्तों वही आपका कहलाता है ड्राफ्ट। इसकी मैक्सिमम वैल्यू होती, वैल्यू जो आती है वो होती है म्यू स्क्वायर इंटू आर, जहाँ आर आपका रोल रेडियस है। तो यहाँ से ऑप्शन हो जाएगा option B is correct. Question number thirty one, in resistance seam welding the electrode in the form of. आपको बता दें जो सीम वेल्डिंग होती है, जो इलेक्ट्रोड होते हैं दोस्तों वो in form of circular disc होते हैं। ये आपका लीक प्रूफ जॉइंट के लिए यूज होती है, आपको ध्यान रखना लीक प्रूफ। तो आपका आंसर हो जाएगा D. Question number thirty two, it is required to punch a hole diameter of twenty M M of sheet thickness five M M, shear strength is four twenty M M and required the punch force. तो आपको बता दें दोस्तों जो पंच फोर्स होता है वो उसकी वैल्यू होती है maximum force is perimeter area into thickness into shear strength. तो पेरीमीटर हो जाएगा pi into D into thickness into shear strength. जब हम वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों तो आ जाएगा one thirty one point one kilo newton. आपका आंसर हो जाएगा B. Question number thirty three, the a cylindrical riser required for steel plate three hundred into one hundred into twenty M M, the shape factor. तो आपको बता दें दोस्तों ध्यान रखना शेप फैक्टर जो वैल्यू आती है ये आती है length plus width divided by height. तो यहाँ से आ जाएगा फोर हंड्रेड डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, तो आपका शेप फैक्टर यहाँ से कैलकुलेट होकर आ जाएगा twenty. Question number thirty four, during ultrasonic machining the metal removal is affected by. तो आपको बता दें अल्ट्रासोनिक मशीनिंग में दोस्तों यूज होता है आपका ट्रांसड्यूसर और अब्रेसिव पार्टिकल जो होती है वो हैमरिंग एक्शन करती है, तो आपका हो जाएगा hammering action by abrasive particle, option A is correct.
Question number thirty five, hard working operation is carried out at, तो आपको बता दें जो रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर होता है दोस्तों below to recrystallization temperature hard working. अगर हार्ड वर्किंग की बात करें तो बिलो टू रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर, वहीं कोल्ड, सॉरी दोस्तों एबव, यहाँ पे आपको ध्यान रखना एबव टू रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर, वहीं कोल्ड वर्किंग की बात करें तो बिलो टू रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर, तो हो जाएगा एबव रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर डी। बात करते हैं रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर की, तो रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर जो होता है दोस्तों ये लाई करता है point three of melting temperature to point five of melting temperature of metal, आपको ध्यान रखना है। Question number thirty six, the machining operation in which the work piece dissolve into the electrolyte solution is called. तो आपको बता दें जो इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग होती है तो उसमें, उसमें यूज होता है आपका वर्क पीस जो है डिजॉल्व होता है इलेक्ट्रोलाइट में, तो आपका आंसर हो जाएगा electrochemical machining, option A is correct. Question number thirty seven, for achieving a specific surface finish a single point turning the most important factor to control. अगर बात करें सरफेस फिनिश तो ये वैल्यू आती है F square by eight R. तो आप देख रहे हैं जो डिपेंडेंट है वो आपका पावर टू में है फीड के, तो जहाँ पे आपका एफ फीड है और नोज रेडियस है तो हो जाएगा option C is correct. Question number thirty eight, the plug gauges are use. तो आपको बता दें प्लग गेजेस जो यूज होते हैं आपका दोस्तों होल डायमीटर को चेक करने के लिए यूज होते हैं। वहीं रिंग की बात करें तो आपका शाफ्ट डायमीटर के लिए यूज होते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा to check the diameter of holes in work piece. Question number thirty nine, which of following material can not be heat, heat treated. तो आपको बता दें हीट ट्रीटमेंट होता है दोस्तों to increase mechanical property and increase ductility. चूँकि आपका लो कार्ब, का, कार्बन स्टील डक्टिलिटी हाई होती है तो हमें नीड नहीं होती है, तो आपका आंसर हो जाएगा D. Question number forty, the peak value of surface roughness in the machining operation is thirty two micrometer. The assuming the surface roughness profile is triangular the centre line average. तो आपको बता दें जो सेंटर लाइन एवरेज वैल्यू आती है दोस्तों वो आती है मैक्सिमम डिवाइडेड बाई फोर, तो यहाँ से हो जाएगा thirty two divided by four, तो आप यहाँ से आ जाएगा एट माइक्रोमीटर, यहाँ पे माइक्रो होगा दोस्तों। Question number forty one, the temperature employed in brazing. तो आपको बता दें दोस्तों जो ब्रेजिंग में यूज होता है आपका melting below to melting temperature and higher than four twenty degree centigrade, तो हो जाएगा यहाँ से below to melting temperature of joining metal.
Question number forty two की बात करें, प्लेन कार्बन स्टील कंटेन, तो आपको बता दें दोस्तों जो प्लेन कार्बन स्टील होता है वो कंटेन करता है पॉइंट पॉइंट वन परसेंट से two point one percent carbon तक मैक्सिमम, तो यहाँ से आ जाएगा maximum carbon content up to two point five. Question number forty three, during quenching the martensite is produce. तो आपको बता दें मार्टेनसाइट प्रोड्यूस होता है दोस्तों too fast cooling, water cooling जब हम करते हैं दोस्तों तो हमें प्रोड्यूस मिलता है आपका मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर, तो ऑप्शन हो जाएगा rapid cooling rate. Question forty four, the property of material to be break suddenly with little no deformation. तो आपको बता दें दोस्तों नो डिफॉर्मेशन होता है आपका ब्रिटिल मटेरियल में, तो आपका आंसर हो जाएगा third. Question number forty five, which of following is not a correct producer increase the fatigue limit. तो आपको बता दें दोस्तों अगर कोल्ड वर्किंग बात करें तो हाई सरफेस मिलती है जो कि फटीग लिमिट को बढ़ाने में आपका वर्क करती है। वहीं बात करें शॉर्ट पिनिंग में हम कंप्रेसिव स्ट्रेस डेवलप करते हैं, अंडर स्ट्रेस में भी आपका कंप्रेसिव स्ट्रेस डेवलप होती है। जो सरफेस डिकार्बनाइजेशन है दोस्तों ये एक डिफेक्ट है, तो आपका आंसर हो जाएगा C. Question number forty six, which of following material is most elastic. तो आपको बता दें दोस्तों स्टील जो है इसमें ये सबसे ज़्यादा इलास्टिक है, option D is correct. Question number forty seven, the Charpy test is conducted to measure. तो आपको बता दें दोस्तों जो हम टफनेस मेजर करते हैं दोस्तों फॉर डक्टाइल मटेरियल के लिए वो area under the fracture curve होता है दोस्तों up to fracture point, but चूँकि ब्रिटल मटेरियल में कोई एरिया आपका डिफॉर्मेशन होता नहीं है तो हम टफनेस को मेजर करने के लिए यूज करते हैं चार्पी टेस्ट। तो आपको ध्यान रखना है ब्रिटल मटेरियल के लिए जो टफनेस यूज होता है वो आपका चार्पी टेस्ट ही यूज होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा A. Question number forty eight, four eight four one high speed steel contain. तो आपको बता दें जो ये हाई स्पीड स्टील होता है दोस्तों ये कटिंग एक्शन के लिए यूज होता है, इसमें जो कार्बन कंटेंट होता है वो आपका मिनिमम होता है, तो हो जाएगा आपका point zero seven percent of carbon. Question number forty nine, the hardness of steel depend upon the amount of. तो आपको बता दें जो मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर होता है दोस्तों सबसे हार्ड स्ट्रक्चर होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा डी। Question number fifty, The temperature at which the new grain are formed in metal is called. तो आपको बता दोस्तों, जो रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर होता है उसी पे आपका नया ग्रेन फॉर्म होता है, तो यहाँ से हो जाएगा डी। आपको याद रखना है फॉर एलॉय के लिए जो रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर होता है वो पॉइंट फाइव ऑफ मेल्टिंग टेम्परेचर होता है दोस्तों, ये आपका सेंटीग्रेड में होता है, ये ध्यान रखने वाली बात है। वही बात करें मेटल के लिए, प्योर मेटल के लिए तो होता है point three of melting temperature. Question number fifty one, collapsible tube toothpaste are manufactured by. तो आपको ध्यान रखना जो इम्पैक्ट एक्सट्रूजन होता है दोस्तों उससे हम बनाते हैं collapsible tube. Question number fifty two, the cutting tool in the milling machine is mounted on. तो आपको ध्यान रखना दोस्तों जो आर्बर होता है इसी पे हमारा मिलिंग कटर आपका माउंटेड होता है, इसी के बेसिस पे हम मिलिंग मशीन को भी क्लासीफाई करते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा B. Question number fifty three, the cast iron during metal produce. चूँकि कास्ट आयरन आपका ब्रिटल मटेरियल दोस्तों, तो ये आपका डिसकंटिन्यूअस चिप को प्रोड्यूस करता है, तो आपका आंसर हो जाएगा B. Question number fifty four, parkerizing is the is otherwise known as. तो आपको बता दें दोस्तों जो किसी भी आपका मेटल वर्कपीस पे आपका फास्फोरस की कोटिंग की जाती है तो वो कहलाता है आपका पार्कराइजिंग, तो इसको आपका कहलाएगा phosphating. Option D is correct. Question number fifty five, truing is the process of. तो आपको बता दें दोस्तों for grinding process to wearing of work piece and wheel of abrasive particle the shape of grinding wheel are changes. तो इसी को हम रिकवर करते हैं दोस्तों, तो हो जाएगा changing the shape of grinding wheel. Option is correct. Question number fifty six, the diffusing hardening element in carburizing process. Carburizing process आपका एक सरफेस हार्डनिंग प्रोसेस है दोस्तों, इसमें यूज होता है आपका कार्बन, चूँकि सी ओ टू आपका प्रोवाइड की जाती है दोस्तों एक चैम्बर में, तो कार्बन जो होता है वो आपका वर्क पीस के लेयर पे माउंटेड होता है, तो आपका C is correct. Question number fifty seven, the bare electrode are use in the welding process. तो आपको बता दें दोस्तों जो सबमर्ज आर्क वेल्डिंग होती है उसमें जो इलेक्ट्रोड होते यूज होते हैं वो इन फॉर्म ऑफ वेयर होते हैं, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा D.
Question number 58, dressing is the process of grinding wheel. जब भी आपके ग्राइंडिंग व्हील में एब्रेसिव पार्टिकल ग्लेज्ड हो जाते हैं दोस्तों, तो उनको शार्प करने के लिए जो प्रोसेस यूज होता है कहलाता है ड्रेसिंग। तो हो जाएगा sharpening the glazed abrasive particle, option C is correct. Question number 59, which of following fits come under the category of interference. तो आपको बता दें दोस्तों, जो श्रिंक फिट होती है ये कहलाती है इंटरफेरेंस फिट, तो आपका आंसर हो जाएगा सी। वहीं बात कर ले क्लियरेंस फिट की, तो ये कहलाती है आपकी लूज फिट, लूज फिट, आपको दोनों ध्यान रखना है। Question number 60, austenitic stainless steel content. तो आपको बता दें ये आर आर बी जे में पूछा गया दोस्तों, रिसेंट जो 2019 में exam हुआ, ये कहलाता है आपका eighteen, eight percent nickel and eighteen percent chromium, option B is correct. Question number 61, which of following rating for grinding wheel design of as soft. तो आपको बता दें तीन तरीके से रेटिंग होती है दोस्तों, ए टू आई होती है आपकी सॉफ्ट, वहीं जे टू पी होती है दोस्तों मीडियम, क्यू टू जेड होती है आपकी हार्ड। तो यहाँ से आपका हो जाएगा A to I B. Question number 62, the filler metal used in brazing has melting point. तो आपको बता दें soldering and brazing characterised by melting temperature, जो टेम्परेचर होता है दोस्तों ब्रेजिंग में वो होता है 420 सेंटीग्रेड से एबव। वहीं बात करें सोल्डरिंग की तो वो लेस देन होता है 420 सेंटीग्रेड से, तो आपका आंसर हो जाएगा C, 420 centigrade. Question number 63, which of following is the reverse of electroplating. तो इलेक्ट्रोपॉलिशिंग जो होता है दोस्तों ये आपका रिवर्स होता है आपका इलेक्ट्रोप्लेटिंग के। बात करें इलेक्ट्रोप्लेटिंग की दोस्तों तो इसमें एक zinc, let's discuss question number 64, the maximum angle that can be using a sine bar. तो आपको होता है दोस्तों जो maximum angle by sine bar use होता है वो होता है 45 डिग्री, क्योंकि आफ्टर 45 डिग्री एरर डिटेक्ट होने लगता है, तो option D is correct. Question number 65, which of following is the single point cutting tool. तो आपको बता दें मिलिंग कटर जो है दोस्तों ये भी आपका मल्टी पॉइंट कटर है, हेक्सा ब्लेड भी मल्टी पॉइंट है, ग्राइंडिंग व्हील में बहुत सारे एब्रेसिव पार्टिकल हैं तो ये भी आपका मल्टी पॉइंट कटिंग टूल। जो पार्टिंग टूल होता है दोस्तों यही आपका होता है single point cutting tool. Question number 66, the binding material use in cemented carbide tool. तो आपको बता देना चाहूँगा ध्यान रखना दोस्तों जो कोबाल्ट होता है वो बाइंडिंग मटेरियल होता है आपका सीमेंटेड कार्बाइड में।
Question number sixty seven, a steel of shaft of 25 mm diameter turn cutting speed of 50 metre per minute, the find the speed of shaft. जो स्पीड होती है दोस्तों वो कहलाती है आपकी, जो फार्मूला था pi D N by one thousand. जो स्पीड ये होती है इसकी यूनिट होती है मीटर पर मिनट। यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे दोस्तों, आपका दिया फिफ्टी मिनट मीटर पर मिनट, यहाँ से बाईस बटे सात इंटू ट्वेंटी फाइव एन हमें फाइंड करना है डिवाइडेड बाई हंड्रेड। यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे करके निकालेंगे दोस्तों तो आ जाएगा सिक्स थर्टी सेवन के आसपास R P M rotation per minute. Question number sixty eight, the grain size of grinding wheel ranging between thirty and thirty and seventy consider as. तो आपको बता देना चाहूँगा दोस्तों, जो ग्रेन साइज होती है, ग्रेन साइज वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है ग्रेन नंबर के। तो यहाँ से अगर हम टेन टू ट्वेंटी फोर देखें दोस्तों तो ये आपका कहलाता है कोर्स ग्रेन। वहीं थर्टी टू सिक्सटी ये आपका मीडियम ग्रेन कहलाता है। एट्टी टू टू हंड्रेड ये आपका कहलाएगा फाइन ग्रेन। तो आपका आंसर हो जाएगा medium grain, option C. Question number sixty nine, which of following indicate the open structure. तो आपको बता दें मैक्सिमम वैल्यू होगी दोस्तों वो आपका ओपन स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करेगी, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट हो जाएगा। ओपन स्ट्रक्चर में दोस्तों आपके पार्टिकल जो हैं वो गैप ज़्यादा है पार्ट एब्रेसिव पार्टिकल के बीच। Question number seventy, in which following process does mild steel absorb carbon and nitrogen to obtain hard surface. ये एक सरफेस हार्डनिंग प्रोसेस होता है दोस्तों। जो साइनाइडिंग प्रोसेस होता है इसमें एन ए सी एन के विलयन में आपका कंपोनेंट को डुबोया जाता है, तो यहाँ से हो जाएगा आपका C is correct. Question number seventy one, tool has the signature of eight eight five five six six one, in this one is represent. तो आपको बता दें जो रिप्रेजेंटर होता ए एस आई का दोस्तों, ए एस ए का वो होता alpha back back rake angle, side rake angle, end cutting relief angle, side cutting relief angle, end cutting edge angle, side cutting edge angle, last में आपका होता है नोज रेडियस। तो यहाँ से हम कंपेयर कराएँगे दोस्तों तो वन रिप्रेजेंट करेगा आपका nose radius, option C is correct.
Question number thirty two, sorry seventy two, lathe bed is made of. तो आपको बता दें दोस्तों, लेथ बेड आपका बना होता है कास्ट आयरन का, चूँकि जो वाइब्रेशन एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी होती कास्ट आयरन में वो ज़्यादा होती है, इसलिए आपका बना होता है कास्ट आयरन से। Question number seventy three, the process of enlarging the hole to accurate size. तो आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पे बात किया एक्यूरेट साइज की, तो ये प्रोसेस होगा आपका रीमिंग। वहीं आपका ओनली इनलार्जिंग की बात करता दोस्तों, तो वो आपका होता प्रोसेस बोरिंग। आपको दोनों ध्यान रखना है। Question number thirty four, the feeler gauge is use to. तो आपको बता दें दोस्तों, फीलर गेज यूज होता है आपका जैसे चेक करने के लिए स्पार्क प्लग के बीच का गैप, तो हो जाएगा check measure the bearing clearance, ये भी आपका सही है दोस्तों। Check gap between set the spark plug gap, तो यहाँ से हो जाएगा all are correct. Question number seventy five, which of following material has nearly zero coefficient of expansion. तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों, जो इनवर होता है वो मिनिमम आपका जो कोफिशिएंट ऑफ फ्रैक्शन होता है, अल्फा होता है दोस्तों, वो जीरो होता है इसका, तो आपका आंसर हो जाएगा D. Question number seventy six, the thermite mixture of fine aluminium powder and iron oxide in the ratio of by weight. तो आपको बता दें दोस्तों, जो थर्माइट वेल्डिंग में जो रेशियो होता है आयरन टू एल्युमिनियम, ये होता है थ्री टू वन, बट आपको ध्यान रखना है यहाँ एल्युमिनियम टू आयरन ऑक्साइड पूछा जाएगा तो रेशियो रिवर्स हो जाएगा, तो हो जाएगा one ratio three. Option D is correct. काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों एस एस सी जे ई में, आपको ध्यान रखना है। Question number seventy seven, which of following has material has maximum ductility. तो जो डक्टाइल मटेरियल होंगे दोस्तों आपका मैक्सिमम डक्टिलिटी को शो करेंगे, तो यहाँ पे एल्युमिनियम जो होगा वो मैक्सिमम डक्टिल, डक्टाइल मटेरियल है। Question number seventy eight, a large diameter work that can be carried between the centre lathe. तो आपको बता दें दोस्तों ये आपका कहलाता है स्विंग, तो आपका आंसर हो जाएगा B. Question number seventy nine, a steel with eight percent carbon and hundred percent pearlite. तो अगर आयरन कार्बन डायग्राम दोस्तों अगर ड्रा करें तो पॉइंट एट परसेंट कार्बन पे जो हमें पॉइंट मिलता है दोस्तों वो कहलाता है आपका यूटेक्टॉइड पॉइंट, तो आपका हो जाएगा यूटेक्टॉइड स्टील। वहीं बात करें पॉइंट एट से कम की स्टील जो होती है वो कहलाती है आपका हाइपो, वहीं ग्रेटर देन कहलाती है आपकी हाइपर, हाइपर यूटेक्टॉइड स्टील, आपको ध्यान रखना है। Question number 80, which of following phase obtained the in the product complete heat treatment in austempering process. जब भी आस्टेम्परिंग की बात होगी दोस्तों तो आपको स्ट्रक्चर प्राप्त होता है बेनाइट, तो आपका आंसर हो जाएगा बी। वहीं बात करें मार टेम्परिंग की तो आपको स्ट्रक्चर प्रोड्यूस जो आपको प्राप्त होगा वो होगा मार्टेनसाइट। मार्टेनसाइट सबसे हार्डेस्ट स्ट्रक्चर होता है। Question number 81, dash is use to move the carriage automatically during threading. तो आपको बता दें जो लीड स्क्रू होता है दोस्तों इसी पे आपका जो कैरेज होता है वो मूव करता है, तो आपका आंसर हो जाएगा डी। आपको ध्यान रखना इस जो लीड स्क्रू पे थ्रेड कटिंग होती है दोस्तों वो होती है आपकी एस में, ये भी exam में कई बार पूछा गया है। Question number 82, the failure of material due to cyclic loading. जब भी आपका साइक्लिक या पीरियडिक लोडिंग होगी दोस्तों तो वहाँ पे आपका फटीग लोडिंग फेलर होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा B. Question number 83, dash layout is also called line layout. तो आपको बता दें प्रोडक्ट लेआउट जो होता है दोस्तों यही कहलाता है आपका line layout. Question number 84, which of following operation does not use a multi point cutting tool. तो आपको बता दें मिलिंग ऑपरेशन एक मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है दोस्तों। ड्रिलिंग में ही आपका दो पॉइंट होते हैं, कटिंग एज होते हैं, तो ये भी मल्टी पॉइंट में होता है। ब्रोचिंग की बात करें तो बहुत सारे आपके कटिंग एजेज होते हैं। वही बात करें ट्रूइंग की तो प्रोसेस ये आपका single pro single cut point cutting tool use होता है। Question number 85, which of following part of lathe serve housing of the driving pulley and back. तो आपको बता दें दोस्तों जो गियर माउंटेड होते हैं वो आपके यूज होते हैं लेथ के हेड में, तो आपका आंसर हो जाएगा ए। यहीं पे आपका चक होता है दोस्तों, थ्री जा चक एंड फोर जा chuck. Question number 86, the petrol engine carburettor are manufactured by. तो आपको बता दें मैन जो कार्बोरेटर मैन्युफैक्चर की जाते हैं दोस्तों वो आपका डाई कास्टिंग से, तो आपका आंसर हो जाएगा D. Question number 87, the foundry of crucible is made of. तो आपको ध्यान रखना जो फाउंड्री बनी होती है आपका, ये आपकी बनी होती है ग्रेफाइट की।
Question number 88, the austempering heat treatment process is practice to improve. तो आपको बता दें जब भी हम हार्ड करते हैं दोस्तों दोस्तों तो उसमें ब्रिटलनेस आ जाती है, तो उसी को कम करने के लिए हम यूज करते हैं आस्टेम्परिंग। ये आपकी डक्टिलिटी को बढ़ा देती है। तो आपका आ जाएगा आंसर यहाँ से B, ductility. Question number 89, which of following carbon steel is most weldable. तो आपको बता दें वेल्डेबिलिटी जो होती है दोस्तों वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है कार्बन परसेंटेज के। तो यहाँ से आ जाएगा option D, point one five percent of carbon steel. Question number nineteen ninety, the small percentage of boron is added to steel in order to. जब भी बोरान ऐड करते हैं दोस्तों तो ये इंक्रीज करता है हार्डनेस को, तो यहाँ आ जाएगा ऑप्शन डी कर इंक्रीज हार्डनेबिलिटी। वहीं बात कर ले क्रोमियम की, तो ये बढ़ाता है आपका corrosion resistance. Question number 91, in machining operation the cutting speed is reduces 50% assuming n is point five C three hundred. The Taylor equation the increase in tool life. तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों जो टेलर इक्वेशन होता है V into T power N equal to constant. यहाँ जो भी होगा वो मीटर पर मिनट में होगा दोस्तों, और जो टाइम होगा वो होगा मिनट में। यहाँ से अगर देखें दोस्तों प्रोड्यूस आपका हाफ हो रही है जो फाइनल वेलोसिटी है, तो हो जाएगा वी वन टी वन power N equal to V V one divided by two T two power N. तो यहाँ से आ जाएगा T two by T one equal to two के पावर वन बाई एन। यहाँ पे एन है दोस्तों पॉइंट फाइव, तो हो जाएगा टू के पावर टू, यहाँ से हो जाएगा फोर टाइम। तो आप देख पा रहे हैं T two by T one equal to four, तो यहाँ से आपका हो जाएगा four times. Option B is correct. Question number 92, in linear arc welding process the heat input per unit length is inversely proportional to. तो आपको बता दें दोस्तों जो हीट पर यूनिट लेंथ होता है ये आपका होता है product of voltage into current divided by welding speed. तो यहाँ से आप देख रहे हैं वेल्डिंग स्पीड के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो आपका आंसर हो जाएगा B. Question number 93, small casting the which is following allowances can be ignored. तो आपको बता दें दोस्तों जो स्मॉल कास्टिंग के लिए जो ड्राफ्ट अलाउंस होता है वो आपका इग्नोर होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा सी। ड्राफ्ट अलाउंस दिया जाता है फॉर इजी रिमूवल।
Question 94, in gas tungsten arc welding which of following polarity is generally used for getting higher penetration. आपको बता दोस्तों, स्ट्रेट पोलरिटी जो होती है दोस्तों वो हायर पेनिट्रेशन देती है। स्ट्रेट पोलरिटी में जो वर्क पीस होता है वो आपका पॉजिटिव होता है और निगेटिव होता है आपका इलेक्ट्रोड। तो आपका आंसर हो जाएगा direct collect current straight polarity, option A is correct. Question number 95, which the number of atom per unit cell of F C C structure. तो एफ सी सी में जो नंबर ऑफ एटम आते हैं आपके 4 आते हैं दोस्तों, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ से। वहीं बात कर लें सिंपल की तो 1 एटम आता है। वहीं बात कर लें बी सी सी स्ट्रक्चर की तो नंबर ऑफ 2 एटम होते हैं। Question number 96, when the metal removal is erosion caused by rapidly occurring spark discharge between the tool and workpiece process is known as. तो आपको बता देना चाहूँगा इलेक्ट्रो डिस्चार्ज मशीनिंग में दोस्तों जो मैकेनिज्म होता है vaporisation and fusion and vaporisation होता है दोस्तों। ये ड्यू टू आपका spark producing between workpiece and electrode, तो हो जाएगा यहाँ से आपका ऑप्शन सी इज करेक्ट, electro discharge machining. Question number 97, in iron car iron carbon diagram equilibrium the face centred modification iron is called. तो आपको बता दूं दोस्तों जो गामा आयरन होता है यानी ऑस्टेनाइट जो होता है उसका स्ट्रक्चर आपका होता है एफ सी सी। वहीं बात करें अल्फा और डेल्टा आयरन की तो इसका स्ट्रक्चर होता है बी सी सी, आपको ध्यान रखना है। तो आपका आंसर हो जाएगा B austenite. Question number 98, the electron beam welding lenses use. तो आपको बता दोस्तों फॉर इलेक्ट्रॉन वेल्डिंग वीज वेल्डिंग जो यूज होती है वो वैक्यूम में आपका प्रोड्यूस होती है। वहीं बात करें इसमें लगे होते हैं आपके मैग्नेटिक लेंस जो इलेक्ट्रॉन गन को एक डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 99 की बात करें, the job reciprocate in which type of machine. तो आपको बता देना चाहूँगा दोस्तों जो प्लेनर होता है इसमें आपका जॉब रेसिप्रोकेट करता है और जॉब रेसिप्रोकेट करता है और जो टूल होता है दोस्तों वो आपका रेस्ट में रहता है। तो आपका आंसर हो जाएगा बी। वहीं बात कर लें शेपर की, तो दोस्तों इसमें आपका जो टूल होता है वो रेसिप्रोकेट करता है और जॉब आपका रेस्ट में होता है। Question number 100, shaping grey cast iron will produce. तो आपको बता दें दोस्तों जो कास्ट आयरन है वो ब्रिटिल मटेरियल है और ब्रिटिल मटेरियल आपका प्रोड्यूस होता है डिसकंटिन्यूअस चिप। तो आपका आंसर हो जाएगा Discontinuous chip with irregular shape and size. Option C is correct. दोस्तों ये रहे आपके top hundred question. I hope आपको अच्छे से क्लियर हुए। कहीं भी कोई भी डाउट है दोस्तों तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगा। दोस्तों अगर वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गॉड ब्लेस you all.